प्रेस दे बेल आइकन ओन दी यूट्यूब आप और नेवर मिस अनाधर अपडेट Android Vita ये वाला launcher आपको mobile में install कर लेना होगा इस launcher को install करने के बाद आपने इसको open कर लेना है इस same launcher का link आपको वीडियो के description मिल जाएगा वहाँ से भी आप इसको direct अपने mobile में install कर पाएंगे यहाँ पर friends देखिए ये open हो गया mobile में install होने के बाद इसके बाद आपको start पर click कर देना है इसके बाद आपको mobile की home की press करनी होगी अब देखिए आपके सामने option आ जाएगा दूसरे number पर Oreo UI आपको इसपर click कर देना है इसके बाद दुबारा से आपको home की press करनी है अब देखिए ये पहले number पर आ गया है use Oreo UI as home अब आपको always पर click कर देना है इसके इलावा friends आपको इसमें कोई भी अलगसे setting नहीं करनी पड़ेगे अब आप जिस भी application का चाहे name change कर सकते हैं या फिर उस application को hide कर सकते हैं और जो application आप hide कर देंगे उसको open कैसे करना है वो method भी मैं आपको बता देता हूँ ठीकर friends अब चलते हैं हमारी applications में यहाँ पर friends देखिए सबसे पहले हम for example AliExpress application है अगर हम चाहते हैं कि इसका name change करना है तो name किस तरह change करना है आपने पहले उसको press करके रखना है icon को उसके बाद देखिए आपको pencil का mark दिख जाएगा सबसे उपर आपने इस पर click करना है यहाँ पर देखिए friends अब आपको name change करने का option आ रहा है otherwise अगर आप किसी भी application को press करके रखते हैं तो उसका shortcut आपके mobile की main screen पर चला जाता है लेकिन अब अगर आप click करके रखेंगे तो यहाँ पर आपको name change करने का option आ जाएगा तो आप देखिए हम इसको delete करके यहाँ पर लिख देते हैं A-P-L-E खीक है friends हमने apple लिख दिया अब ok कर दिया इसके बाद friends हमने back चले जाना है अब देखिए यह application fourth number पर चले गी है और इसका name जो है वो change हो चुका है अब friends हम चाते हैं कि यह application mobile में से hide हो जाए आपके सिवा इस application को कोई भी person open ना कर पाए तो friends आपको क्या करना होगा दुबारा से इसको long press करके रखना है अब दुबारा से आपको pencil वाले mark पर click करना है अब देखिए सबसे last में आपको option मिल रहा है visibility का आपको इस option को off कर देना है यानि कि अब यह application visible नहीं रहेगी अब जैखिए जैसे हम back चले जाएंगी तो यह application यहां से hide हो चुकी है अब अगर कोई भी person आपके mobile में कोई भी application वगरा देखना चाहेगा तो उसको यह application नहीं बता चलेगी इस तरह से आप किसी भी application का name change कर सकते हो और उस application को चाहो तो आप hide भी कर सकते हो अब मैं आपको उताता हूँ friends अगर आपने hide को यह applications को देखना हो तो आप किस तरह से देख सकते हैं देखिए पहले आपके mobile में setting का सिरफ आपको एक ही option मिलता होगा लेकिन इस launcher को install करने के बाद आपके mobile में setting के दो option आ जाएंगी तो आपने देखिए जो blue color वाला setting का option है आपने उसको open कर लेना है इसके बाद आपको third वाले option में जाना है apps and notifications में यहाँ पर जाने के बाद आपको देखिए जो पहला option है app info आपको इस पर क्लिक कर देना है अब देखिए यहाँ पर आपको जो application आपने hide की होगी हम देख लेते हैं देखिए यह पड़ी है उसके real name से ही आपको वो application यहाँ पर मिल जाएगी friends इस तरह से अब आप जब भी चाहें किसी भी application का name change कर सकते हैं तो उपर चैनल को subscribe करने का link दिया हूँ यहाँ पर क्लिक करके आप Mr.Growth चैनल को subscribe कर सकते हैं ताकि मैं जब भी latest information की वीडियो बना कर आपके साथ share करूँ तो वो आपके miss ना हो ठीक है friend जल्दी मिलते हैं यह और नहीं वीडियो के साथ